हमारे बीच में डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी भी आ गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। और अभी मैं देख रहा हूं कि हॉल के अंदर एक जोश होना चाहिए, आप सब अपने सवाल पूछ सकते हैं, आपके सामने सीधे सरकार है और भारतीय जनता पार्टी से भी यहाँ पर सुधांशु त्रिवेदी मौजूद हैं, भगत सिंह कोश्यारी जी भी हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी चौहान भी हैं। तो आप लोग सीधे हाथ उठाएं और पूछिए क्या आप जानना चाहते हैं। एक बात जरूर मैं सुधांशु जी से, मंत्री जी से शब्दों में कम और जल्दी से बताएंगे। और कोश्यारी जी, कोश्यारी जी वाकई में क्या अच्छे दिन आ गए हैं? और जो बात हुई थी, अभी मैं भाव बता देता हूं कि प्याज 30 से 40 बिक रहा है, आलू 25 से 30 बिक रहा है, दालें 80 से 100 के बीच में है, सरसों का तेल 80 से 120 के बीच में बिक रहा है। वाकई में जब आप चुनाव लड़ने गए थे आपने कहा था हम महंगाई खत्म कर देंगे, और बात यह है कि गणेश पूजा चल रही है, इसके बाद दुर्गा पूजा आएगी, दशहरा आएगा, दिवाली आएगी। आप तीनों अपना अपना वक्तव्य रख सकते हैं। सबसे पहले मंत्री जी आप, और उसके बाद सीधे तौर पर कोश्यारी जी। आपके लिए इसलिए ये सवाल कठिन है क्योंकि उत्तराखंड का आदमी पूछ रहा है कि वाकई में पहाड़ वाला कहां जाए, वो दब रहा है, वहां पे इस बार इतनी बाढ़ भी आई है।
देखिए, संक्षेप में इसका जवाब यह है कि आपने जो तीन फसल का नाम लिया, आलू, प्याज, टमाटर, ये तीनों जो हैं ऑफ सीजन है, हर साल रहता है, ऑफ सीजन है, अभी हमारे पास में नहीं है। अभी हमारे पास में कोई ऐसा टेक्नोलॉजी भी नहीं है कि हम जो है तीन महीना चार महीना तक आलू प्याज इसको रिस्टोर कर सकें। हमारे पास में कानून जो है एपीएमसी ऐसा एक्ट बना हुआ है कि जि, जिसके तहत एक राज्य दिए हमारे यहाँ अभी आप आपको मालूम है कि अभी क्या कहते हैं एक प्याज का क्या कहते हैं कि एक्सपोर्ट शुरू हो गया आप महाराष्ट्र में। अभी क्या पंजाब में आप चले जाइए, पंजाब पंजाब में मंडी सिस्टम है, पंजाब के किसान को आठ रुपये किलो बारह रुपये किलो प्याज वहाँ बेचता है मंडी में, चूँकि मंडी से बाहर वो डायरेक्ट दिल्ली आ नहीं सकता है, और वही प्याज दिल्ली में आकर के जो है चौबीस रुपये पच्चीस रुपये किलो क्या कहते हैं मिलता है। एपीएमसी एक्ट को हम ख़त्म करने जा रहे हैं, ख़त्म करेंगे राज्य सरकार के सहमति से, हमारी लेकिन मंशा है। उसी तरीके से मान लेते हैं कि आपका जो ये मंडी वाला सिस्टम है, डीलिस्टिंग वाला सिस्टम है, अब दिल्ली में जब दिल्ली में प्रॉब्लम हमारे पास में अभी आए थे न, चामलिंग थे, वो सिक्किम के चीफ मिनिस्टर थे, उनको प्रेस वालों ने पूछा कि साहब महंगाई है, बोला कि हमारे यहाँ कहाँ है, हमारे यहाँ तो हम चाहते हैं क्या कहते हैं कि हमारे यहाँ लोग सामान खरीदे, हमारे यहाँ तो किसान परेशान है। तो ये जो देश में पूरे जगह पर सिस्टम जो है अलग अलग बना हुआ है, उसको एक तरीके से होना चाहिए कि किसान को पूरे देश में सामान बेचने की आज़ादी होनी चाहिए।
और हम हम आज भी कहना चाहेंगे कि हमारे पास में सामान की कमी नहीं है। प्याज मान लेते एक सौ तिरानवे लाख टन था आ, इस साल भी है, लेकिन जब एक मार्केट में हल्ला हो जाता है, अभी आप खाली एक मीडिया में, साधना मीडिया में चला दीजिए कि कल से क्या कहते हैं पेट्रोल मार्केट से गायब होने वाला है, तो जिसको नहीं भी होगा वो भी जा करके जो है कंटर का कंटर भर करके रखना शुरू हो जाता है। तो जब हल्ला होने लगता है कि प्याज का दाम क्या कहते हैं बढ़ने वाला है और बढ़ने वाला है, मानसून खराब हो रहा है, ये हो रहा है, तो एक साइकोलॉजिकली जो है पैनिक फैल जाता है। तो उसको हम लोगों ने इस बार काफ़ी क्या कहते हैं कि दूर किया है। और ये अभी हम दिल्ली की बात कर सकते हैं कि बिल्कुल क्या कहते हैं कि हमारे अंडर कंट्रोल है, इसमें कहीं कोई पैनिक की आवश्यकता नहीं है। और अब तो एक महीना बचा है, सितंबर आ गया है, अक्टूबर के बाद वैसे ही प्याज, आलू और क्या कहते हैं कि ये टमाटर मार्केट में इतना हो जाएगा कि आप ही हमसे पूछिएगा कि किसान का आलू सर रहा है, प्याज सर रहा है, आप सरकार क्यों नहीं खरीद रही है।
कोश्यारी जी, आप क्या सहमत हैं? क्योंकि जब आप क्षेत्र में जाते हैं लोग आपसे क्या कहते हैं?
एक वाक्य में आपको बताऊँ, आपने महँगाई की बात बोली, लेकिन इन सौ दिनों में जो अभी पूरे होने वाले हैं, सबसे बड़ी बात क्या है, भारत की जनता ही नहीं, विश्व की जनता का नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी की सरकार पर विश्वास बढ़ गया है, विश्वास हो गया है। और अपने यहाँ बोला, आप तो साधना आपका चैनल है, विश्वासम फलदायकम, ये विश्वास ऐसा मोदी पर लोगों का हो गया है। और उन्होंने अपना काम सारे मंत्रियों के साथ ऐसा सुंदर ढंग से काम शुरू कर दिया है कि लोग महँगाई होते हुए भी, जो आप कह रहे हैं कि फलों में, सब्जी में या थोड़ा बहुत महँगाई है, उसके बाद भी लोगों को लग रहा है कि ये सरकार सही दिशा में जा रही है, ये सरकार हमारा सम्मान बढ़ाएगी और लोगों को प्रखर, आपका नाम है ना, प्रखर देशभक्ति, प्रखर राष्ट्रभक्ति वो जागृत हुई है। और ये प्रखर राष्ट्रभक्ति अगर एक गरीब मजदूर से लेके अमीर तक जागृत हो गई तो आप तय मान के चलिए कि बहुत सारी समस्याओं का समाधान निश्चित रूप से, जो आप टू ट्वेंटी ट्वेंटी की बात कर रहे हैं, उस ट्वेंटी ट्वेंटी तक निश्चित रूप से आप इस देश में बहुत बड़ा परिवर्तन देखेंगे। आ, मेरा विश्वास है कि ये छोटी मोटी जो अभी कमजोरियां दिखाई दे रही हैं, कमियां दिखाई दे रही हैं, वो कमियां निश्चित रूप से दूर होंगी। अभी रामविलास जी कह रहे थे कि ये जो ठीक से पहुंचता नहीं अनाज जो है, और मैं पूरा विश्वास दिलाता हूं कि इनके ही डिपार्टमेंट के द्वारा, भले राज्य के अंदर ये सब सब पीडीएस जाता है, बहुत जल्दी अगले छह महीने में ये स्वयं ऐसा प्रबंध कर लेंगे कि साहब जो गेहूं, जो चावल, जो अनाज गरीब तक पहुंचना है, क्योंकि किसान तो खरीदता नहीं, जो गरीब है वो खरीदेगा, मजदूर खरीदेगा, कर्मचारी खरीदेगा, दूसरा खरीदेगा, तो उस तक वो निश्चित रूप से सही रूप में मिलेगा, क्योंकि उसकी व्यवस्था सरकार ने दिशा ली है, सरकार ने दशा सही है, दिशा सही है। जब दशा भी सही हो, दिशा भी सही तो और जो आपको बिगड़ी दशा लग रही है वो भी ठीक हो जाएगी।
दशा यानी अभी आप मान रहे हैं बिगड़ी हुई है। सुधांशु जी, ये बिगड़ी दशा को आप लोग क्या मानते हैं? पार्टी क्या चाहती है कि ये सरकार कितनी जल्दी काम करे?
कोई भी सरकार जब अपनी शुरुआत करती है तो उसकी मंशा उसके पहले कदम से दिख जाती है। 2004 में जब यूपीए की सरकार आई थी तो आप लोगों को शायद कुछ लोगों को ध्यान हो, पहला निर्णय क्या लिया था? पोटा को विड्रॉ करना। हमारी सरकार आई तो पहला निर्णय क्या लिया? काले धन पर एसआईटी का गठन। केवल इतने से अंतर साफ समझ में आ जाता है कि आगाज की दिशा क्या है। इसके अलावा बहुत सारे कार्यों के बारे में उन्होंने जैसे बताया। दूसरे, हमने कुछ और निर्णय क्या लिए? चीन की सीमा पर जितने भी मिलिट्री कंस्ट्रक्शन के एनवायरमेंटल के क्लियरेंस की वजह से प्रोजेक्ट रुके थे, सबको एक स्ट्रोक में क्लियर किया। जन धन योजना अभी आपने देखा है कि परसों उसको लाकर किस प्रकार से शुरुआत करने का प्रयास किया। तो ये दर्शाता है कि एक विशेष प्रकार की सोच, परिवर्तन की एक सोच इस सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में दिखाई है। और मैं सिर्फ ये कहूंगा कि 100 दिन का समय निश्चित रूप से बड़े परिवर्तन के लिए एक छोटा समय होता है, और खासकर तब यदि आप इसको पिछले 10 साल ही नहीं, 67 साल में 61 साल के कंट्रास्ट में देखें। और हम लोगों ने प्रूफ करके दिखाया है। एक वाक्य में 3 उदाहरण दूंगा, ज्यादा लंबा नहीं। भाजपा ने इस बात को प्रूफ करके दिखाया है। गुजरात एकमात्र राज्य था पिछले 10 साल में जहां पानी का स्तर बढ़ा, भूजल का स्तर बढ़ा, बाकी सब जगह नीचे गया। छत्तीसगढ़ एकमात्र राज्य था जिसने कि पीडीएस सिस्टम जो ऑल ओवर इंडिया फेल हो गया था उसको इतनी दक्षता से प्रयोग किया कि 90% लोगों को खाद्य सुरक्षा दी। खाद्य सुरक्षा देने वाला देश का पहला कानून बना। मध्य प्रदेश 2012-13 में भारत के फूड ग्रेन में कंट्रीब्यूट करने वाला सबसे बड़ा राज्य बना, इससे पहले पंजाब ही करता था। तो सिर्फ 3 उदाहरणों से स्पष्ट है कि हमने करके दिखाया है। आगाज की दिशा आपके सामने है, तो निश्चित रूप से हम अंतिम परिणाम बहुत श्रेष्ठ देने में सफल होंगे। धन्यवाद।
एक, एक बात हम और आपको कह दें कि मैंने पैनिक की बात जो कही, मैं आपको आज गारंटी, देखिए हमारे यहाँ जो आवश्यक आवश्यकताएं हैं वो हैं खाद्यान्न पदार्थ हैं, चावल हैं, गेहूं हैं, दाल हैं, कहते चीनी है। मैं आपको बतलाता हूं कि हाँ, प्राकृतिक जो ये बारिश है, बारिश का रह कम हो, नहीं भी बारिश होगी तो हम सरकार की तरफ से गारंटी देते हैं कि साल भर तक हम किसी को अनाज की कमी रहने के लिए नहीं देंगे। ये हमारा वादा है, इसको आप नोट कर लीजिए। इसलिए जो है, हाँ, जो चीज़, हाँ, हम, हम, हम एक दिन में स्टोरेज नहीं बना सकते हैं, हम उसके लिए भी तय कर रहे हैं कि कोई ऐसा स्टोरेज बना। अभी भाभा इंस्टीट्यूट से हमने लोगों को बुलाया था कि साहब कुछ आप ऐसा टेक्निक बतलाइए जिसमें हम तीन महीना तक अनाज को जैसे हम चावल गेहूं रखते हैं उसी तरीके से रख सकें, लेकिन वो हमारे पास में अभी टेक्नोलॉजी नहीं है। और जब तक वो टेक्नोलॉजी नहीं है और जब तक जमाखोरी, देखिए दिल्ली में जमाखोरी छापा हमारी सरकार है, छापामारी हुई, जमाखोरी हो गया, मामला अंडर कंट्रोल है। जिस जिस राज्य सरकार ने जमाखोर, हम जमाखोरी के खिलाफ में कानून बना जा रहे हैं, बनाने जा रहे हैं, जो हमारा एसेंस फूड जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है उसमें हम संशोधन करने जा रहे हैं, उसमें हम करने जा रहे हैं कि इसको क्या कहते हैं कि हम नॉन अवेलेबल सेक्शन बनाएंगे। जमाखोरी के खिलाफ में जो कानून है उसको हम करने जा रहे हैं कि एक साल तक क्या कहते हैं कि छः महीने से बजा करके सजा एक साल होगी। तो जो भी हमारा मेजर्स है वो मेजर्स हम अपनाने की कोशिश करेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि सरकार इकबाल से चलती है। और अभी आपने ठीक कहा कि, कि इस देश को अभी इस गर्त यहाँ तक पहुँचने में सबसे बड़ा बात रहा कि देश को एक प्रधानमंत्री, मजबूत प्रधानमंत्री की जगह पर मजबूर प्रधानमंत्री मिला था। आज देश को एक मजबूत प्रधानमंत्री मिला है। और जैसा कि हम कोई विषय से हटकर बात नहीं करना चाहते हैं, लेकिन पहली बार हुआ है कि आज दुनिया में भारत का साख क्या कहते हैं कि जमा है। नब्बे दिन के अंदर में जो है, पंचानवे दिन के अंदर में प्रधानमंत्री का जो है नेपाल का दौरा हो गया, भूटान का दौरा हो गया, सियाचिन के में जाकर के जो है पाकिस्तान को उन्होंने जो है सिसारा में सब कुछ बतला दिया। अभी क्या कहते हैं कि जापान के दौरे पर क्या कहते हैं गए हुए हैं। पहली बार आज़ादी के बाद प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण में सार्क देश के जितने नेता थे सारे के सारे नेता क्या कहते हैं कि आए। और तो हमारा जो मकसद है, हमारा जो विजन है, आपने लिखा है विजन, हमारा विजन है कि हमारे एक आंख में करुणा का स्रोत रहेगा तो दूसरे आंख में ज्वालामुखी भी रहेगा। हम एक तरफ हम दोस्ती का हाथ जहां बढ़ाएंगे, वहीं किसी भी हालत में जो है भारत की प्रतिष्ठा को हम दुनिया में गिरने के लिए नहीं देंगे। और आज यही कारण है कि अमेरिका जैसा देश जो बार बार में घुड़की देता था, पाकिस्तान वगैरह को तो छोड़ दीजिए, आज वो भी कोई चीज़ भारत के विषय में बोल रहा है तो संभल के बोल रहा है। और यही सबसे बड़ी नब्बे दिन की कोई उपलब्धि कहे तो ये नब्बे महीना में कोई इतना उपलब्धि नहीं बना सकता है जितना नब्बे दिन में जो है ये सरकार का सिग्नल पूरे देश और दुनिया में चला गया है। और ये सब चीज़ जो आप कह रहे हैं तो हमारा आंतरिक मामला है, ये हमारा आंतरिक मामला है। उसमें भी मान लेते हैं कि अब है, अब कई एक तरह के लोग हैं। अब जैसे मान लेते हैं सपोज कर लीजिए हम लोग सोशलिस्ट मूवमेंट के लोग थे, तो सोशलिस्ट मूवमेंट से आए थे तो हम लोग नारा लगाते थे कि भाई जब किसान का दाम बढ़ता है तो आप हल्ला करते हो, और एकाएक कार का दाम तीन गुना बढ़ जाता है तो क्यों नहीं हल्ला करता है लोग, समझने के। तो लेकिन ये आवश्यक आवश्यकता है, लोगों के जीवन के साथ में जुड़ा हुआ है, इस पर तो हम कब्जा करेंगे ही। अगले साल आप हमसे ये सवाल नहीं पूछ पाइएगा कि क्या कहते हैं क्या हुआ अनाज, आलू, प्याज और टमाटर, लेकिन हम अगले साल तक इसको कब्जा करके हम बतला देंगे कि देश हमारा दुनिया के नक्शे पर, मैप पर कितना आगे निकल गया है।
संजय सचदेव भी आपसे कुछ जानना चाहते हैं। संजय जी।
माननीय मंत्री जी, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आपने कई प्रधानमंत्रियों के साथ काम करा है, आपको श्री मोदी जी की सोच में और क्या अंतर लगता है?
ये हर प्रधानमंत्री जी का काम करने का अपना अलग-अलग क्या कहते हैं क्या स्टाइल होता है। अभी हमारे बीच में जितने प्रधानमंत्री हैं काफ़ी लोग तो है ही हम लोगों के सबसे मतलब कि सीनियर लीडर और जिनको नायक के रूप में कहिए, अटल जी क्या कहते हैं कि हम लोगों के बीच में सारे के सारे हैं। तो एक प्रधानमंत्री का तुलना दूसरे प्रधानमंत्री की तुलना से नहीं किया जा सकता है, लेकिन ये बात है कि जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं उनका जो नारा देते हैं उस नारा को तो आप सुनते ही हैं, लेकिन हम समझते हैं कि उसमें एक सबसे बड़ा नारा ये है कि करो ज़्यादे बोलो कम, काम करो ज़्यादे बोलो कम। ये जो है बहुत बड़ी चीज़ है कि जो भी मंत्रालय है, मंत्री लोग हैं, वो अपने काम से जाहिर करें और उसको क्या कहते हैं कि प्रचार हो। तो मैं समझता हूँ कि ये जो काम करने की जो तरीका है वो बिल्कुल अजूबा है।
ज्यादा काम करना है। दो सवाल यहाँ से हैं। पीके जी आप।
तो सर मेरा सवाल दो है। जैसे आपने कहा कि प्राइस बढ़ गए थे, तो जापान के अंदर एक सिस्टम है कि अगर कोई चीज़ के दाम बढ़ जाएं आलू या टमाटर के, तो पब्लिक एट लार्ज उसको कंडेम कर देती है, भाई हमको एक हफ्ते इस्तेमाल नहीं करना, प्राइस अपने आप गिर जाता है। I am talking एक, एक partnership of government and the customer at large, you know, and hoarding अपने आप रुक जाती है और ख़त्म हो जाती है। सर मेरा सवाल ये है, इस सिचुएशन में जो आप कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी बड़ा इशू है पब्लिक एट लार्ज के लिए किसी भी डिपार्टमेंट में, उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है? ठीक है, जैसे आपके प्रधानमंत्री जी ने कहा कि साहब मुझे क्या और मेरा क्या, मेरा क्या और मुझे क्या, उसके लिए हर एक आदमी परेशान है और उसमें गवर्नमेंट की क्या नीति है, कैसे उसको कंट्रोल करेगी? मिशन 2020 तो है, करप्शन को कैसे कंट्रोल करेगी सर?
देखिए, सरकार का सबसे ज़्यादा जो हमला है वो करप्शन के खिलाफ में है। और अभी प्रवक्ता जी ने बतलाया कि सरकार बनी और सबसे पहला जो काला धन, काला धन बहुत चिल्लाया जा रहा था, सबसे पहला कैबिनेट मीटिंग में हम लोगों ने काले धन के की वापसी और उसके खिलाफ में क्या कार्रवाई हो, वही हम लोगों ने कैबिनेट में क्या कहते हैं पास किया। तो इसलिए मैंने कहा कि हमने बहुत पहले कहा था कि इस देश में नेता की कमी नहीं है, नीति की भी कमी नहीं है, नीयत की कमी है। और यदि आपका नीयत साफ हो जाए तो सारा चीज़ जो है दूर हो सकता है। और ये सरकार ने नीयत बतला दिया है कि जहाँ करप्शन का मामला है उसमें कोई समझौता नहीं होगा, जहाँ ट्रांसपेरेंसी का मामला है कोई नहीं। ये डिजिटल इंडिया या आपका मान लेते हैं कि जन धन योजना क्या है, हर आदमी हर गरीब के हाथ में जो है ये कार्ड मिल रहा है, किसान के पास में जो है रुपये कार्ड मिल रहा है, कहीं मान लेते हैं कि जो बीमार लोग उनका एक ही कार्ड में जो है उनका इंश्योरेंस भी हो रहा है, एक लाख रुपये तक इंश्योरेंस भी हो रहा है। जो हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ हैं या जो हमारे मनरेगा के कर्मचारी हैं, ये सारा का सारा हमारा जो सिस्टम है वो ट्रांसपेरेंसी के दिशा में ही आगे बढ़ रहा है।
मनोज जी भी आपसे कुछ जानना चाहते हैं, विश्वामित्र ग्रुप से हैं। मनोज जी, क्योंकि आप पूरा देश घूमते हैं, पश्चिम बंगाल से लेकर दिल्ली तक आते हैं, देश क्या सोचता है, क्या चाहता है सरकार से?
सबसे बड़ी बात तो यह है कि एक बहुत दिनों बाद एक दृढ़ निश्चयी सरकार बनी है इस देश में, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और इस सरकार से तो जनता को बहुत उम्मीदें हैं और शायद उम्मीद पे सरकार पूरी खरी उतरेगी। आने वाले सौ दिन में तो सिस्टम को बनाने में, सुधारने में लग गया। लेकिन एक सबसे बड़ी बात है जो प्रधानमंत्री जी ने शुरू के दिनों में भी कहा था, अभी भी मतलब उस बात पे चर्चा हो ही रही है कि हम अमेरिकन डॉलर से पूरे विश्व को आंकते हैं और उससे जो है उस तराजू पर तौलते हैं। हम भारतीय रुपीज को उस तराजू पर तौलें, यह करने में कितना दिन लग जाएगा सरकार को?
प्रधानमंत्री ने इस बात को कहा है, कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये खाका है कि हम अपने देश की आर्थिक स्थिति को इतना मजबूत करें जिससे कि हमारा रुपया जो है डॉलर से टक्कर ले सके। और अभी आपने देखा है कि जो हमारा ग्रोथ रेट है, वो ग्रोथ रेट क्या तीन महीने में ही क्या कहते हैं कि जो हमारा जीडीपी है वो क्या कहते हैं बढ़ गया है। तो इसलिए इस पर हम विस्तार से हम क्या कहते हैं कि नहीं कुछ कहने की स्थिति में है। फाइनेंस मिनिस्टर को इस मामले में ज़्यादा क्या कहते हैं कि जानकारी होगी, प्राइम मिनिस्टर को ज़्यादा जानकारी होगी, लेकिन हम देश की जनता को इतना है कि प्रधानमंत्री जो कहते हैं वो करके दिखलाते हैं। और हमको निश्चित है कि हमको इस टाइम सीमा तो नहीं बांध सकते हैं, लेकिन हम इतना ज़रूर कह देंगे, कहेंगे कि प्रधानमंत्री ने इस बात की यदि घोषणा किया है कि हमारा रुपया का जो वैल्यू जो है बढ़ेगा और इंटरनेशनल मार्केट में डॉलर के जगह पर रुपया भी चलेगा, तो निश्चित रूप से क्या कहते हैं कि बहुत कितना जल्दी होगा हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस सरकार के समय में हम वो चीज़ को क्या कहते हैं कि देख लेंगे, ये हम पूरा विश्वास के साथ में कर सकते हैं।
मनोज जी, आपके सवाल का जवाब देना चाहते हैं सुधांशु जी।
हाँ बतलाइए।
आदरणीय पासवान जी ने जो बोला उसमें मैं और एक दो चीज ऐड करना चाहूंगा कि आपने देखा कि अपने रुपए को और भारतीय अर्थव्यवस्था के परिवर्तन के लिए पहली झलक तो आपने देखी आज जो उन्होंने बताया अर्थव्यवस्था की रिपोर्ट आई। दूसरा, पहली बार अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेसी में अर्थव्यवस्था के फलक पर ब्रिक्स बैंक की स्थापना की शुरुआत हुई, जिसका पहला सीईओ भारत से होगा। यानी वर्ल्ड बैंक के पैरेलल में हमने अपनी एक संस्था खड़ी की। ये वो शुरुआत होती है जहां से आप उसके बराबर ले आएंगे। और अभी दो दिन पहले जनधन योजना शुरू हुई, उसमें ध्यान दीजिए वो एक डेबिट कार्ड की बात है नहीं, रूपे, यानी हम अपनी भी एक व्यवस्था बनाएंगे, हम सिर्फ नहीं मास्टर कार्ड और वीजा और उसी से पेमेंट होता रहेगा। तो ये सिर्फ इस बात की एक झलक है कि जो आपने लक्ष्य बताया है उस तरफ पहला कदम उठ चुका है। दूसरा, अभी जो आपने एक बात कही थी ना कि भ्रष्टाचार और अन्य चीजों के लिए अवेयरनेस कैसे होगी, निश्चित रूप से अवेयरनेस दोनों तरफ से होती है। कहीं ना कहीं जनता को भी सहभागिता करनी पड़ती है। एक उदाहरण दूंगा, तीन साल पहले जापान में फुकुशिमा रिएक्टर का हादसा हुआ था, उसके बाद जापान में क्राइसिस आई पावर की, तो उन लोगों ने तय किया कि जो एसी चलाएंगे वो 25 डिग्री से कम पे नहीं चलाएंगे।
सारी इंस्टीट्यूशंस में चल रहा था, लोग अपने घरों में भी 25 पर ही एसी चलाते थे। और इतना ही नहीं, लोगों ने बताया कि अगर वो टैक्सी में चल रहे थे, अब तो कोई नहीं देख रहा ना, आप अपनी कार में बैठे हुए हैं, कौन आके देख रहा है आप कितने पे एसी चला रहे हैं, वो भी 25 पे चलाते थे। तो जब जन जागरूकता का भी स्तर इस प्रकार का होगा तो यह परिणाम और भी शानदार निकल सकते हैं।
मैं एक सेकेंड, जो अभी सुधांशु जी ने कहा वो मैं कहना चाह रहा था कि प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि मैं प्रधान सेवक हूँ, और हम में से जो प्रश्न पूछने वाले हैं या जो जिज्ञासु हैं या जो देश के उससे सेवा के लिए समर्पित हैं, वो आप सब अपने को अगर सेवक समझ लेंगे और सेवा भाव से अगर हम सब काम करते रहेंगे, जैसा मैंने शुरू में कहा कि राष्ट्रभक्ति के जो आ, जिस देश पर जहाँ पहुँचाना चाहते हैं मोदी जी, वो भाव अगर हम सब अपने ऊपर लाएँगे तो मैं सोचता हूँ कि जो आप समझ रहे हैं, मनोज जी जो कह रहे थे कि आ, क्या कभी रुपया डॉलर का मुकाबला कर पाएगा, तो इस देश ने तो जाने कैसे कैसे लोगों का मुकाबला किया है। तो डॉलर क्या है कि एक बार जग रहा है देश, एक बार जग गया है और उसी रफ्तार से आगे बढ़ता जाएगा। और
कार्यक्रम के अंतिम पड़ाव में आप पहुँचे हैं, दो सवाल और बचे हुए हैं। के के गौतम जी हैं और उसके बाद SADHNA NEWS के उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के हमारे हेड मौजूद हैं, मुकेश भी सवाल पूछेंगे। पहले आप के के जी।
के जो डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसमें सबसे बड़ी बाधा, क्योंकि मैं खुद प्रत्यक्षदर्शी रहा हूं, ये जो मंडियां बनी हुई हैं हर स्टेट में, ये डिस्ट्रीब्यूशन को आगे नहीं बढ़ने दे रही हैं। इस पर कोई, अ, लगाम कसनी चाहिए या इनका सिस्टम सुधारा जाना चाहिए। स्कूलों में जो मिड डे मील मिल रहा है उसका डिस्ट्रीब्यूशन इतना ख़राब है कि बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, बहुत ख़राब सड़ा हुआ, ख़राब से ख़राब खाना दिया जा रहा है। तो इसके ऊपर ज़रा सा गौर किस तरह होगा, या इसको सही ढंग से लागू किया जाए, या वो पैसा उन बच्चों के माँ-बाप के खाते में डाल दिया जाए कि वो घर से ही टिफिन ले आएं।
देखिए, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ। मैंने पहले ही आपको कहा कि ये पीडीएस के नाम पर जो जाता है, दुर्भाग्य से कहिए या सौभाग्य से कहिए, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो टोटली राज्य सरकार के हाथ में है। हम एक लाख इकतीस हजार करोड़ रुपये का सब्सिडी देते हैं पीडीएस के ऊपर में, एक लाख इकतीस हजार करोड़ रुपये का देते हैं और एक ग्रेड का सामान लेकर के जाते हैं। हमारे यहाँ एफसीआई से लोग नाराज हो जाते हैं कि साहब एफसीआई में जरा सा लाल चावल देखता है या जरा सा टूटा हुआ चावल देखता है तो उसको रिजेक्ट करता है। हम कहते हैं कि वो ठीक करता है, लेकिन वो सामान चावल या गेहूँ जो यहाँ से जाता है वो रास्ते में कहाँ चला जाता है, इसका हमारे पास में मॉनिटरिंग का कोई सिस्टम क्या कहते हैं कि नहीं है। नतीजा है कि जो बढ़िया से बढ़िया चावल निकल के जाता है, गेहूं निकल के जाता है, स्कूल में जाते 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 वो सड़ा हुआ सामान क्या कहते हैं पहुंच जाता है। और उसका नतीजा हो रहा है कि हर जगह पर बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। वहाँ तो तैंतीस तेईस बच्चे क्या कहते हैं कि वहाँ बिहार में जो है छपरा में मर भी गए। तो आपका जो ये सुझाव है कि उसके बदले में उनके उतना क्या कहते हैं कि उनके बैंक खाते में ही डाल दिया जाए या कोई दूसरा सिस्टम किया जाए, हम भी इस लायक के हैं कि ये जो बच्चों को बजाय बीमार करने के बजाय जान से मारने के अलावे यदि उनको कुछ राहत देना है तो सही ढंग से जाना चाहिए और उनके यहाँ पहुँचना चाहिए। और इस पर हमने डिपार्टमेंट को भी कहा है कि जरा सा इस पर आप स्टडी कीजिए और देखिए कैसे इसमें सुधार किया जा सकता है।
दो सवाल यहाँ से हैं। प्रमोद शर्मा SADHNA NEWS से, ब्यूरो चीफ हैं हमारे।
मंत्री जी, जैसे फ्यूचर ट्रेडिंग शुरू किया था कमोडिटी में किसानों के हितों के लिए कि आगे एग्रीकल्चर जो कमोडिटी का रेट तीन महीने बाद क्या रहेगा, जैसे गेहूँ का या आलू का या दूसरी चीज़ों का। लेकिन अब क्या हो रहा है कि उसमें सट्टेबाजी बहुत बड़े पैमाने पर चली और उसके बाद फिर आपने सीटीटी जो टैक्स भी लगाया था, जिससे अब जो जो फ्यूचर ट्रेडिंग वाले हैं, जो ट्रेड है, ये के काफ़ी गिर गया है। और जहाँ तक सुनने में आ रहा है कि अभी इस ट्रेड को जो है फाइनेंस मंत्रालय में भी देने की बात चल रही है, तो क्या लग रहा है आपको फाइनेंस मंत्रालय में जाने के बाद ये जो सट्टेबाजी है ये कम हो जाएगी या जो सीटीटी है जो काफ़ी ज़्यादा बता रहे हैं इसको कम करने की कोई योजना है?
नहीं, इसमें हम लोग विभिन्न मंत्रालय के साथ में बैठ कर के हम लोग क्या कहते हैं कि इस बात को निकाल रहे हैं कि इसका क्या कहते हैं कि सट्टेबाजी को रोकने के लिए क्या कारगर उठाया जाए, कदम उठाया जाए, कैसे उठाया जाए। और जैसा कि आपने एसपी साहब ने पहले कहा था, तो मैंने पहले ही जवाब दे दिया था कि जो पंजाब में या दूसरे जगहों पर जो मंडी सिस्टम है, उस मंडी सिस्टम के कारण काफ़ी कठिनाई होती है कि जो हमारा एक नेशनल मार्केट का होना चाहिए, कॉमन नेशनल मार्केट जो फ्लो करना चाहिए, वो नहीं कर पाता है। एक ही स्टेट में कई एक जगह पर बैरिकेड है, ये ये एक टैक्सेस, ये टैक्सेस मंडी का है, ये है, वो है। तो उसका हमने भाई आपको बतलाया था कि जो एपीएमसी मा, मा, मामला है हमारा, वो यदि ख़त्म कर दिया जाए और राज्य सरकार डीलिस्टिंग के ऊपर में तैयार हो जाए, तो यदि एक फ्लो हो जाए तो कॉमन नेशनल मार्केट हो जाए तो ना कहीं जमाखोरी होगा और ना कहीं सप्लाई में कमी होगी, जमाखोरी खत्म। तो सट्टेबाजी के ऊपर में भी हम लोगों की नज़र है। अब कैसे होगा वो तो हम अभी नहीं कर सकते हैं, लेकिन बातचीत डिपार्टमेंट इंटर जो मिनिस्ट्रीज हैं उसमें बातचीत चल रही है।
मुकेश आपसे आखिरी सवाल पूछ रहे हैं।
रामविलास जी, हमारा सवाल भी जो है पीडीएस सिस्टम से ही है। जिस तरीके से आपने कहा कि नक्सल प्रभावित और लोग भी जानते हैं, छत्तीसगढ़ में काफ़ी अच्छा पीडीएस सिस्टम है और राज्य सरकार चूंकि वहाँ अच्छे से काम कर रही है, इसी वजह से वहाँ का पीडीएस सिस्टम भी बहुत अच्छा है। लेकिन जिस स्टेट से आप आते हैं और जहाँ आपके बगल का स्टेट झारखंड भी है, इन दोनों स्टेट की खासतौर पे अगर बात करें तो यहाँ के जो पीडीएस सिस्टम है वो काफ़ी बेकार है और उनकी वजह से जो है जनता को जो लाभ पहुँचना चाहिए था सरकार की तरफ से वो नहीं पहुँच पाता है। तो क्या राज्य सरकार के भरोसे ही इन स्टेटों के इस सिस्टम को छोड़ देना चाहिए या केंद्र सरकार हस्तक्षेप करके कोई सुधार कर सकती है?
देखिए, हमारी अपनी राय है केंद्र सरकार को निश्चित रूप से मॉनिटरिंग करना चाहिए, लेकिन जो हमारा फेडरल सिस्टम है उस फेडरल सिस्टम में अभी हम बिल्कुल असहाय हैं। हम सरकार को ज़रूर हम सामान देते हैं, सब्सिडी देते हैं, लेकिन अब हम लोगों ने, जैसे मैंने कहा फूड सिक्योरिटी एक्ट है, यदि वो फूड सिक्योरिटी एक्ट में सही मामले में बेनिफिशरीज का नाम दे दें, कार्ड का डिस्ट्रीब्यूशन कर दें, तो भी बहुत दूर तक बुराई दूर हो सकती है। लेकिन जब डिस्ट्रीब्यूशन का पूरा का पूरा मामला राज्य सरकार के जिम्मे में है, तो उसमें हम लोग राज्य सरकार के साथ में हर राज्य में जाते हैं, मुख्यमंत्री का सम्मेलन, यदि खाद्य मंत्री का सम्मेलन बुलाए, इस चीफ मिनिस्टर से मिल रहे हैं। हम ये नहीं करने कहते हैं कि चीफ मिनिस्टर इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन जैसा कि आपने छत्तीसगढ़ का उदाहरण दिया या जैसा आपने मध्य प्रदेश का उदाहरण दिया, वहाँ की सरकार विल पावर है, वहाँ नक्सलाइट एरिया है, लेकिन उसके बावजूद भी वहाँ 90% क्या कहते हैं कि जो हमारा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो सही ढंग से काम कर रहा है। वहाँ आदि आदिवासी औरतें हैं, वो जहाँ चाहें जा कर के जिस दुकान पर चाहें अपना जो है माल ले खाद्यान्न ले सकती हैं। तो ये बिहार में क्यों नहीं हो सकता है, झारखंड में क्यों नहीं हो सकता है, या उत्तर प्रदेश में क्यों नहीं हो सकता है? पूरे देश में हो सकता है, लेकिन उसके लिए राज्य सरकार को जो है जगना पड़ेगा, तो वो सिस्टम में सुधार होगा। लेकिन जहाँ तक सेंट्रल गवर्नमेंट का मामला है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के जो है अधिकार क्षेत्र में पूर्ण रूप से नहीं है।
डॉक्टर दिवाकर शुक्ला लंदन से यहाँ पर पहुँचे हैं और डॉक्टर दिवाकर शुक्ला ने रिक्वेस्ट की है कि एक सवाल हम जरूर पूछना चाहते हैं।
पूछ लीजिए।
मिशन जो 2020 है उसी में मेरे को एक सवाल आपसे ये पूछना है कि हमारा कोई आ, इसमें एक्शन प्लान और विजन 2020 भी है, जिसके अंदर जैसे अभी हम लोग महँगाई की बात कर रहे थे, जमाखोरी की बात कर रहे थे और सारे विषयों के ऊपर जब हम लोग बात करते हैं तो हर आदमी का विजन कहीं ना कहीं अलग है। तो ये यूनाइटेड फ्रंट किस तरह से या यूनाइटेड विजन को आप किस तरह से इम्प्लीमेंट करेंगे कि जमाखोरी भी बचे और आगे भी हम लोग काम कर पाए, हिंदुस्तान और आगे बढ़े।
मिशन 2020 के संबंध, 20 के संबंध में सुधांशु जी आप बतला दीजिए क्या है आपका मिशन 20?
आपको ध्यान हो कि जब हम लोग की गवर्नमेंट बनने वाली थी तो हम लोगों ने अपना घोषणा पत्र तो दिया ही था, एक विजन डॉक्यूमेंट भी बनाया जा रहा था जो चुनाव के समय नहीं प्रकाशित किया गया, क्योंकि उसमें 10-15 साल आगे की प्लानिंग के बारे में था। तो ये सोचा गया कि अगर चुनाव के समय हम करेंगे तो कई बार वो जनता में उसका गलत संदेश ना जाए कि 5 साल की सरकार के लिए आप 15 साल आगे का क्यों कर रहे हैं। परंतु वो पूरी तरीके से तैयार है, जिसमें कि अर्थव्यवस्था से लेके विदेश नीति से लेके, सामाजिक व्यवस्था से लेके, प्रशासनिक व्यवस्था से लेके, जिसकी कुछ झलकियाँ अगर आप देखें तो जो मोदी जी की डिफरेंट डिफरेंट स्पीचेज रही हैं उसमें था। जैसे उदाहरण के लिए भी आपने कहा, एक उन्होंने एग्रीकल्चर ग्रिड बनाने की बात कही थी, ध्यान है आपको? उस ढंग की चीज़ की हमारे पास एक डाटा हो, उसमें टाइम लगेगा पूरे देश में कि कौन सी फसल कहाँ उगानी है। तो इस कारण से जैसा कि अभी माननीय मंत्री जी ने कहा कि हमारे पास फसल की कमी नहीं है, केवल वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम किस ढंग का है उसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। तो वो एक बड़ा विस्तार वाला विषय है, मगर बस अब आप ये समझ सकते हैं कि परिवर्तन की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। बीसवीं शताब्दी में हमको आज़ादी मिली थी, स्वराज्य मिला था, वो पूर्ण स्वराज्य नहीं हो पाया था। तो बीसवीं शताब्दी की भारत की राजनीति को एक पार्टी ने डोमिनेट किया, अब इक्कीसवीं शताब्दी में दूसरा डोमिनेट करेगा और उस स्वराज्य को पूर्णता तक पहुंचाएगा, ये आप आश्वस्त रहिए।
हमारे यहाँ जो देखिए मूलभूत समस्या क्या है, हम हर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, लेकिन मूलभूत समस्या हमारे यहाँ क्या है कि अभी भी गाँव में गरीब के पास में घर नहीं है। अब प्रधानमंत्री के द्वारा ये कहना कि हम पाँच साल के अंदर में किसी को बेघर बार न रहने नहीं देंगे, सबके पास में पक्का का मकान होगा, सब घर में शौचालय होगा, सब घर में स्वच्छ पानी पीने की व्यवस्था होगी। एक बार आए थे आप ही के यहाँ से, लंदन से आए थे, प्राइम मिनिस्टर आए थे, तो सर्टिफिकेट दे गए थे कि दिल्ली सबसे क्या कहते हैं गंदा क्या कहते हैं राजधानी है, शहर है। और प्रधानमंत्री ने वादा किया है कि ये जो डेढ़ सौ साल जो जयंती, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, एक सौ पचासवीं जयंती होगी गांधी जी का, उस गांधी जी के जयंती के अवसर पर उन्होंने कहा कि हम स्वच्छ भारत हम समर्पित करेंगे। तो हर दृष्टिकोण से, चाहे सोशियो इकोनॉमी का प्रोग्राम हो, गरीब का प्रोग्राम हो, चाहे लिटरेसी का प्रोग्राम हो, चाहे आपका हेल्थ का क्या कहते हैं प्रोग्राम हो, ये सारे के सारे जो हम बढ़ रहे हैं हर दृष्टिकोण से बढ़ रहे हैं। तो आप यदि नया रोड बनाते हैं तो पुरानी गाड़ी, पुरानी रोड पर गाड़ी को चलाना बहुत आसान होता है, लेकिन जब आप नया रोड बनाएँगे तो उसमें कहीं खेत आएगा, कहीं कुछ आएगा, उसको तोड़ करके आपको बनाना पड़ेगा। लेकिन जिस रफ्तार से हम लोग बढ़ रहे हैं, नब्बे दिन के अंदर में हमने किसी सरकार को जो है इस तरह का अपना विजन देते हुए और उसके दिशा में कदम बढ़ाते हुए मैंने आज तक नहीं देखा है। और इसलिए सबसे बड़ी बात है कि लोगों को लीडरशिप पर विश्वास होना चाहिए। और आज जो सबसे बड़ी बात हुई है कि हर आदमी एक एक शब्द को, प्रधानमंत्री के एक एक शब्द को सीरियसली लेता है और ये बात मान करके चलता है कि प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं वो लागू होके रहेगा। मैं समझता हूं कि ये जो विश्वास है, ये विश्वास क्या कहते हैं कि सबसे बड़ी विश्वास है, हम होंगे कामयाब एक दिन।
तो रामविलास पासवान जी ने सीधे तौर पे आश्वासन दिया है, भगत सिंह कोश्यारी जी ने आश्वासन दिया है कि सरकार बेहतर दिन ला कर रहेगी, अच्छे दिन आ कर रहेंगे। और सरकार बार-बार कह रही है कि अभी 100 दिन पूरे हो रहे हैं, लेकिन जब अगला साल आ रहा होगा तो रामविलास पासवान जी कह रहे हैं कि आप हमसे सवाल नहीं कर पाएंगे और हम भी तब यही जनता को आश्वासन देंगे, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी है, हम लोकतंत्र का चौथा खंबा है कि रघुकुल रीत सदा चल जाई, प्राण जाए पर वचन न जाई। और ये सरकार जो वचन दे रही है उन्हें जरूर निभाएगी। हम ये उम्मीद करते हैं कि जब भारत मिशन 2020 को पूरा कर रहा होगा और 21वीं सदी में भारत सांस ले रहा होगा तो भारत विकासशील नहीं होगा, विकसित देश होगा। इस उम्मीद के संग हम इस कार्यक्रम को आज यहीं पे समाप्त करते हैं। प्रखर प्रकाश मिश्रा को पूरी टीम के साथ दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें SADHNA NEWS के साथ। नमस्कार।